Guys, welcome back to my YouTube channel Mind Heist Nursing. Guys, आज हम आ, कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे जो कि fundamental ऑफ नर्सिंग से है। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, केवल टेन क्वेश्चन इसमें लिए हैं। तो इसके बारे में थोड़ा सा हम करेक्ट आंसर चूज़ करेंगे और करेक्ट आंसर चूज़ करने से पहले जो ऑप्शन होंगे उसके को भी थोड़ा सा उनको भी थोड़ा समराइज़ कर लेंगे, जिससे कि आपको चूज़ करेक्ट आंसर चूज़ करने में हेल्प भी मिल जाए और समराइज़ भी हो जाए, रिवाइज भी हो जाए आपका। और ये आपके बहुत यूज़फुल है आपके लिए ये वीडियो, और जो कि आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम में काम आएगा। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को लाइक करिए करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट भी करिएगा। और सब्सक्राइब करने से गाइस आपको इस जो ये हमारा चैनल है, यानी कि जो हमारा एक ये फैमिली है, इसमें आप ऐड हो जाते हैं और इसकी मेंबरशिप मिल जा, आप इसके मेंबर हो जाते हैं, मेंबरशिप मिल जाती है। और फिर जो भी अगर आप बेल आइकन प्रेस करेंगे, यानी कि जो घंटी का निशान है, अगर आप उसको प्रेस करेंगे और तो वो आपको जो भी मैं वीडियो यहाँ पे अपलोड करूँगी वो आपको उसका नोटिफिकेशन अपना आप ही मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस फर्स्ट क्वेश्चन है, which which of the following drug is used to dilate pupil. तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, mydriatics, keratolytics, miotics and scabicides. तो मिड्रियाटिक्स का मतलब क्या हो गया कि मिड्रियाटिक्स इज एन एजेंट, ये एक एजेंट होती है that that induced dilatation of the pupil drug such as top such such as tropic tropicamide, यानी कि जो ट्रॉपिकामाइड होती है वो उस टाइप की एक छोटा ड्रग होती है जिस जो कि क्या करती है, प्यूपिल को डायलेट करने में हेल्प करती है। और ये जो होती है आ, यानी कि जब रेटिना का जो एग्जामिन किया जाता है उस समय भी ये ड्रग यूज़ की जाती है। तो एक तो ये ऑप्शन है। फिर है कैरेटोलाइटिक। कैरेटोलाइटिक जो होती है वो एक थेरेपी होती है। Keratolytic is a therapy type of medical treatment to remove warts. Warts होते हैं थोड़े छोटे छोटे से जो बॉयल्स टाइप हो जाते हैं, लीजन्स हो जाते हैं, उनको वो क्या करते हैं, रिमूव करती है। तो ये कैरेटा जो कैरेटोलाइटिक्स होती है ये एक थेरेपी होती है जिसके थ्रू, जिसकी हेल्प से क्या किया जाता है, यानी कि मेडिकल ट्रीटमेंट दिया जाता है और वो जो लीजन्स हो जाते हैं उसको रिमूव किया जाता है एपिडर्मिस से, यानी कि जो स्किन होती है उससे उसको, जो स्किन में अपना आप ही प्रोड्यूस हो जाते हैं उसको क्या किया जाता है, ज़्यादा अमाउंट में हो जाते हैं तो उसको उस, उससे स्किन से उसको रिमूव किया जाता है। और फिर हो गया मायोटिक्स। मायोटिक्स क्या है ये, miotics is a substance that cause constriction of the pupil of eye, यानी कि ये कॉन्स्ट्रिक्ट करती है, जो प्यूपल होती है उसको डायरेक्ट नहीं करेगी, उसको कॉन्स्ट्रिक्ट करेगी, ठीक है। और they may be used in the treatment of glaucoma, और जो ग्लोकोमा होता है जो कि आई डिसऑर्डर है, आई की ही डिजीज़ है, उसको ट्रीट करने में भी ये मायोटिक्स का यूज़ किया जाता है। देन है स्कैबिसाइड्स। स्कैबिसाइड्स क्या होगा कि यूज टू ट्रीट स्कैबीज, जैसे इसके नाम से ही लग रहा, जो स्कैबीज है उसको ट्रीट करने के लिए ये दिया जाता है, जिसको कि स्कैबिसाइड्स कहते हैं, because they kill scabies mites. इसको क्यों बोलते हैं स्कैबिसाइड्स? क्योंकि ये जो माइट्स होते हैं उसको ये किल करता है, जो स्केबीज के जो माइट्स होते हैं, ठीक है। और some are kills mites egg, और कुछ जो होते हैं जो माइट्स के जो एग्स होते हैं उसको भी किल कहते हैं। माइट्स मीन हो गया एक स्मॉल, वेरी स्मॉल इंसेक्ट्स जो कि आप देख भी नहीं पाते हैं उस तरीके के, ठीक है। और स्कैबिसाइड्स मीन हो गया ये स्किन का, इसके अब इस स्कैबिसाइड्स को समझने के लिए आप स्कैबीज को देखिए कि वो होता क्या है। वही जब ये जो स्कैबीज होता है वो एक हाईली कंटाजीनियस स्किन इन्फेक्शन है, ठीक है, इन्फेस्टेशन जिसे बोल सकते हैं, इन्फेस्टेशंस कॉज बाय अ जो टीनी टीनी ब्राउनिंग माइट्स होते हैं, यानी कि जो बहुत ही स्मॉल इंसेक्ट्स वगैरह होते हैं जिसको कि आप देख भी नहीं पाते हैं, उसके वजह से जो स्किन में जो ये इन्फेस्टेशन हो जाता है स्किन के अंदर, उसके कारण से जो भी कंटाजीनियस स्किन डिजीज़ डिसऑर्डर हो जाते हैं वही स्कैबिसाइड्स है। तो उस तो यहाँ पे पूछा गया है कि जो कौन सी इसमें से ऐसी ड्रग है जो कि आई को, जो पीपल होती है आई की, उसको डायलेट करने में मतलब हेल्प करती है। तो तो आपको पता चल ही गया होगा, वो है मिड्रियाटिक्स। यानी कि जब आपने इसके ऑप्शन को समराइज़ किया था, करा हम लोगों ने साथ में, तो उससे क्या हुआ कि आपको आंसर मालूम चल गया। तो guys second question, which of the following drug is contraindicated for lactating mother, यानी कि जो मिल्क जो, जो ब्रेस्ट फीड करवाती हैं बेबी को, उनके लिए कौन सा जो नीचे दिए गई हुई जो मेडिकेशन है, कौन सी मेडिकेशन कॉन्ट्राइंडिकेटेड है, ठीक है। तो कॉन्ट्राइंडिकेटेड मतलब होता है उनको नहीं देनी है बिल्कुल भी, ठीक है। तो वो है आ, सबसे पहले क्लोरोक्विन और टेट्रासाइक्लिन, एम्पिसिलिन और एमिकासिन, चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से आपको चूज़ करना है करेक्ट आंसर। तो गाइस क्लोरोक्विन आपको मालूम ही होगा कि ये क्या होती है, is a medication use to treat and prevent malaria, ठीक है। मलेरिया कॉज बाय मॉस्किटोज, ठीक है, मॉस्किटो बाइट। तो ये जो होता है मॉस्किटो के बाइट करने से ये मलेरिया कॉज होता है, और इसको प्रिवेंट करने के लिए या इसको ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन दी जाती है क्लोरोक्विन। फिर है टेट्रासाइक्लिन क्या है, tetracycline is an antibiotic that fight infection cause by bacteria, ठीक है। एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक का तो काम ही होता है कि वो जो भी हार्मफुल और ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं उनसे, यानी कि बैक्टीरिया, उससे क्या करे, फाइट करे, ठीक है। और it is use to treat many different bacterial infection आप बोल सकते हैं, uh, जो कि, कि किस किस के हो सकते हैं, स्किन के हो सकते हैं, इंटेस्टीन के हो सकते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक के हो सकते हैं, जेनेट, जेन, जेनाइटल के हो सकते हैं, लिम्फ नोड्स हो सकती है, या अदर बॉडी सिस्टम के जो भी इन्फ्लामेशन इन, इन्फेक्शन जो भी है उसके लिए ये बैक्टीरियल जो इन्फेक्शंस होते हैं उसके लिए टेट्रासाइक्लिन यूज़ की जाती है, एंटीबायोटिक है। एम्पिसिलिन क्या है? Ampicillin is is a penicillin antibiotic that is used to treat or prevent many different type of infection such as, uh, bladder बोल सकते हैं हम, ब्लैडर इन्फेक्शन बोल सकते हैं, निमोनिया, गनोरिया, मेनिंजाइटिस और other infections of stomach and intestine, ये सारे जो इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए एम्पिसिलिन दी जाती है, जो कि एक पेनिसिलिन एंटीबायोटिक है। उसके बाद हो गया amikacin. Amikacin also an antibiotic medication use for number of bacterial infection, ठीक है, बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए दी जाएगा, लाइक जॉइंट्स, जो कि कैसे जो बोल सकते हैं हम, जॉइंट हो गया, जॉइंट इन्फेक्शन हो गया, टेट और इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शन हो गया, मेनिंजाइटिस हो गई, निमोनिया, सेप्सिस, यूटीआई, ये बहुत सारी ऐसी इन्फेक्शन है जिसमें ये दिया जाता है। तो करेक्ट आंसर हो गया इसका टेट्रासाइक्लिन। जो टेट्रासाइकिल, जो टेट्रासाइक्लिन है वो कॉन्ट्राइंडिकेटेड है किसके लिए, लैक्टेटिंग मदर के लिए। Then correct answer, sorry question number third, an agent that check haemorrhage. ऐसा कौन सा एजेंट है जिससे कि हेमरेज को चेक करेंगे? तो इनमें से एंटीकोगुलेंट देंगे उसको हेमरेज को चेक करते हैं के लिए है, और हमें ये जो हेमेटिनाइटिक्स देंगे या स्टेपिक्स देंगे या एमिकासिन देंगे। तो इसमें से समझने, अब आप देखिए एंटीकोगुलेंट क्या होता है। एंटीकोगुलेंट को आप बोल सकते हैं कि are medicine that prevent the blood from clotting as equal as quickly और एज इफेक्टिवली एज नॉर्मल, ऐसा हम बोल सकते हैं कि जो है ये जो एंटीकोगुलेंट होता है ये क्या करता है, ब्लड को जो होता है ये प्रिवेंट करता है, prevent the blood from the clotting, clotting से उस करने से उसको प्रिवेंट करता है। और जो हेमेटिनिक हेमिटाइनिटिक्स है उसको आप बोल सकते हैं हेमेटिनिटिनिक्स जो होता है, सॉरी ये होता है, इसको आप बोल सकते हैं कि हेमेटिक एक एजेंट होता है that, that stimulates the production of the RBC, यानी कि रेड ब्लड सेल को प्रोडक्शन करने के लिए, उसको बनाने के लिए वो क्या करता है, एक ऐसा एजेंट है जो कि उनको बनाने के लिए स्टिमुलेट करता है, increase the amount of haemoglobin in the blood, ताकि जो हीमोग्लोबिन का अमाउंट है वो हमारे ब्लड में क्या हो, इंक्रीज हो। तो ये हो गया, इस तरीके की मेडिकेशन को बोलते हैं हेमेट हेमेटाइनिक्स, ठीक है। फिर है स्टेपिक्स। स्टेपिक्स क्या हो गया? स्टेपिक्स जो हो गया वो contracting the blood vessels and tissue, यानी कि जो ब्लड वेसल्स और टिश्यू होते हैं वो उसको कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए वो दिया जाता है। इनहेलेशन, सॉरी, अब यहाँ पे तो ये, ये हो गया an, an agent that attack haemorrhage, तो इसमें से कौन सा करेक्ट आंसर है? करेक्ट आंसर हो गया anticoagulant. Then application of the drug to the skin is known as inhalation, topical, insertion and injection. तो इनमें से कौन सा जो ड्रग है वो, अ, स्किन के लिए दिया जाता है, एप्लीकेशन किया जाता है, अप्लाई किया जाता है स्किन पे, उस ड्रग को बोलते हैं इनहेलेशन, टॉपिकल। अब इनमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है, तो क्यों ना इसको पहले हम थोड़ा-थोड़ा समराइज कर लेते हैं। तो इनहेलेशन तो पता ही है आपको, एक्शन ऑफ इनहेल, जो भी इसके अंदर हम लोग इनहेल करते हैं। फॉर ये आपने देखा होगा जो, जो आ, मतलब जिसको ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है और ब्रीथ लेने में मुश्किल होती है, जिनको कि नेबुलाइज़र दिया जाता है, तो वो उसको क्या करते हैं, मेडिकेशन के थ्रू इनहेल करते हैं। तो उससे क्या होता है, उनका जो रेस्पिरेटरी जो डिस्ट्रेस होता है वो थोड़ा कम हो जाता है और जो भी ब्लॉकेज होता है, जो भी उनको प्रॉब्लम आ रही होती है वो सबसाइड हो जाती है। और जो टॉपिकल होता है इसका मतलब होता है रिलेटेड और applied directing to the to a part of इस जो है बॉडी। ये जो है बॉडी के किसी भी पार्ट में क्या किया जाता है, अप्लाई कर सकते हैं इस मेडिकेशन को। ये मेडिकेशन ही है जिसको अप्लाई किया जाता है। और इंसर्शन का मतलब तो हो गया when you put something into, into another thing, like the insertion of a, uh, key into, into a lock. और, um, तो यहाँ पे मेडिकेशन से बोल सकते हैं कि कोई मेडिकेशन किसी के अंदर इंसर्ट की जा रही है, जैसे कि, जैसे कि लॉक और की को हम यहाँ पे एग्जांपल लिया, तो वैसे ही बॉडी पार्ट में कोई भी मेडिकेशन को इंसर्ट किया जा रहा है थ्रू दी स्किन और through the, um, bone, through the muscles, through the vein, जो भी है तो वो आप इसमें बोल सकते हैं। उसके बाद हो गया इनक्शन। इनक्शन को क्या बोलेंगे? इनक्शन का मतलब हो गया कि अ रबिंग ऑफ ऑइंटमेंट और ऑयल इनटू द स्किन। इसमें क्या करते हैं, कोई भी मेडिकेशन को रब करना पड़ता है, यानी कि उसको वहाँ पे को रब करके यूज़ करना पड़ता है स्किन वगैरह पे, ठीक है। इंसर्शन मतलब ऐसे ही इंसर्ट कर देना है, रख देना है कहीं पर भी किसी भी बॉडी पार्ट में या किसी इस कैविटी में इंसर्ट करना। और टॉपिकल का मतलब उसको अप्लाई, टॉपिकल का मतलब हो गया उसको एक तरीके से अप्लाई कर देना, ठीक है। अप, और ये जो इनहेलेशन का मतलब हो गया इनहेल करना, जैसे कि ब्रीथ करते हैं ना, तो उसमें से कौन सा जो ड्रग है वो स्किन में दिया जाता है। तो हालाँकि आपको अब समझ में आ गया होगा topical. Then question number next है कि S L E, what is S L E, यानी कि सिस्टमिक ल्यूपस एरिथमेटोसस इज कौन सा है, ये कौन सी प्रॉब्लम है, एन एंडोक्राइन डिसऑर्डर है या ऑटोइम्यून डिजीज़ है या कार्डियक डिसऑर्डर है या फिर एलर्जिक रिएक्शन है। तो एंडोक्राइन डिसऑर्डर क्या होगा, जो एंडोक्राइन सिस्टम से रिलेटेड होगा, हमारी ग्लैंड वगैरह सब आ जाएँगी इसमें, उससे रिलेटेड है ये वाली प्रॉब्लम। या ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है, डिजीज़ है जो कि ऑटोइम्यून होता है, या और या फिर कार्डियक सिस्टम से है यानी कि हमारे हार्ट से रिलेटेड है, या फिर हमारे इम्यून सिस्टम से रिलेटेड है, या फिर कोई एलर्जी से रिलेटेड है। तो ये कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है। तो गाइज एंड ऑटो इम्यून में क्या होता है कि अपनी ही जो हेल्दी सेल होती हैं वही हमारी अपने ही सेल में अटैक करना, हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है उसका काम होता है कि कोई भी आ, मतलब जब कोई जो एंटीजन एंटर करता है, यानी कि कोई भी इन्फेक्शन का कॉज हमारे बॉडी के अंदर, हाँ मतलब कुछ ऐसा ऑब्जेक्ट या ऐसा जो हार्मफुल ऑर्गेनिज्म अंदर एंटर होते हैं, तो उसके लिए क्या करता है हमारा इम्यून सिस्टम फाइट करता है और उसके उसके लिए एंटीबॉडी प्रिपेयर करके उसको वहाँ पे किल किया जा कर देता है और हमको प्रिवेंट करता है हर तरीके की डिजीज़ कंडीशन से। लेकिन ऑटो इम्यून में क्या होता है कि वही हेल्दी सेल को डिस्ट्रॉय करने लगता है हमारा इम्यून सिस्टम, उसको वो मतलब पहचानने में अनेबल होता है, इनेबल होता है, वो उसको नहीं पहचान पाता है। कार्डियक डिसऑर्डर में क्या हो गया, हार्ट डिसीज डिसऑर्डर टाइप जो भी हार्ट की प्रॉब्लम होती है, कोरोनरी प्रॉब्लम होती है, वो सब इसमें आ जाती हैं। ठीक है, जैसे मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हो गया, पेरिकार्डाइटिस हो गया, ये सब हार्ट की प्रॉब्लम है। एलर्जिक रिएक्शन में कुछ भी हो सकता है, जैसे कि कोई मेडिकेशन का रिएक्शन हो गया, ठीक है, तो ये सब चीज़ें इसमें आ जाएँगी। ठीक है, तो इसमें हो गया ऑटो इम्यून डिजीज़। तो इसका करेक्ट आंसर है जो systemic lupus systemic lupus erythematosus क्या है, वो है एक ऑटो इम्यून डिजीज़। फिर a gallon is equal to, अब गैलन इज इक्वल टू वो किसके बराबर होगा, एक गैलन किसके इक्वल होगा, यहाँ पे दिए हैं 200 एम एल के, 400 M L, three hundred sorry two thousand M L, four thousand M L, three thousand M L और 5000 एम एल। तो अब यहाँ पर गैलन क्या होता है, gallon is the unit of measurement for for volume और एंड फ्लूइड कैपेसिटी, ठीक है, fluid and volume capacity both, ठीक है, ये हम बोल सकते हैं मेजरमेंट यूनिट है। तो यहाँ पर ये किसके बराबर है, तो यहाँ पे हो गया एम एल में दिया है तो ऑब्वियसली फ्लूइड के लिए है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया फोर थाउजेंड एम एल। तो one gallon is equal to four thousand M L correct answer. Then seven question, Benedict test in a urine sample is done for the detection of acetone, uh, sorry acetone by ये बाइल सॉल्ट होगा, इसमें थोड़ी इस ये प्रिंट मिस्टेक हुआ है, ग्लूकोज एंड प्रोटीन। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है, बेनेडिक्ट टेस्ट क्या होता है ये तो आपको पता ही है कि बेनेडिक्ट जो होता है, Benedict test is a chemical test आप इसको बोल सकते हैं, that can be use to check for sugar, जिसको कि शुगर के टेस्ट के लिए, शुगर को चेक करने के लिए टेस्ट किया जाता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपको पता ही चल गया है। और एसीटोन को भी आप बोल सकते हैं कि जो, जो एसीटोन होता है इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, is a, acetone is also one of the ketone bodies that is form, uh, when the body uses fat, ठीक है, इंस्टीड ऑफ ग्लूकोज। ग्लूकोज के, अ, जो इन एनर्जी के लिए जो है instead of glucose for energy, यानी कि ग्लूकोज के बदले में अगर फैट का यूज़ किया जाए तो ये जो हमारी बॉडी होती है वो क्या बनाने लगती है, एसिटो, ये कीटोन बॉडीज़ को बनाने लगती है। यही एक एसीटोन इसको हम बोल सकते हैं, is, is also one of the ketone body. Acetone भी कीटोन बॉडी की तरह ही है। तो यहाँ पर हम इसको इस तरीके से समझ सकते हैं। एसीटोन, ग्लूकोज तो मालूम ही है, प्रोटीन भी हमको मालूम है। तो ये किसको डिटेक्ट करने के लिए काम किया जाता है, तो बेनेडिक्ट सोल्यूशन का जो है ग्लूकोज को डिटेक्ट करने के लिए किया जाता है, जो कि हमने समराइज करते समय आपको समझ आ गया था। फिर है correct answer question number eight, which part of the colon is the preferred site for permanent colostomy. यानी कि अब यहाँ पे है जो, जो जब परमानेंट कोलोस्टमी करते हैं तो कोलन का कौन सा पार्ट को प्रेफर करते हैं, कौन से पार्ट में को उसके लिए चूज़ करते हैं, असेंडिंग कोलन को, ट्रांसफर कोलन को, डिसेंडिंग कोलन को या फिर इलियम को। अब असेंडिंग कोलन क्या है, डिसेंडिंग कोलन क्या है, ये तो आपको पता ही होगा। असेंडिंग कोलन जो होता है, सॉरी, जो पहले तो कोलोस्टमी को जान लीजिए। कोलोस्टमी क्या होती है, colostomy is a surgical procedure आप बोल सकते हैं, that, uh, bring one, uh, end of the large intestine out through the abdominal wall, ठीक है। उसमें क्या करते हैं, उस जो ये सर्जिकल प्रोसीजर के थ्रू क्या करते हैं, जो one of the large intestine, ये जो end of the large intestine, जो लार्ज इंटेस्टीन का जो एंड होता है उसको, थ्रू the abdomen, यानी कि जो एब्डोमन का वॉल होती है उसमें उसको एक स्ट्रोमा बना के, स्ट्रोमा मतलब होता है होल, होल मीन्स स्ट्रोमा, उस बना के उसको, बाहर निकालते हैं, जिससे कि जो वेस्टेज है वो उसके थ्रू पास हो, ठीक है। उसके बाद हो गया, ये तो हो गई कोलोस्टमी। और कोलोस्टमी जब रेक्टल की प्रॉब्लम होती है, कैंसर होता है या कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम है, तो जाके जो इस तरीके का काम किया जाता है ताकि जो फीकल मैटर है वो उसको स्टोमा के थ्रू, यानी कि जो एब्डोमेन में वॉल में बनता है, तो वहाँ पे लाके कोलोस्टमी उसकी जो एंड पार्ट होता है लार्ज इंटेस्टीन का, उसको वहाँ पे फिक्स करते हैं, स्टिच करते हैं, जिससे कि जो वेस्टेज होता है वो उसके थ्रू बाहर आता है, जो कि बैग में कलेक्ट होता है और फिर बैग को बाहर उसको चेंज किया जाता है। बहुत हाइजीन मेंटेन करनी पड़ती है क्योंकि स्किन जो होती है बहुत सॉफ्ट और डेलिकेटेड होती है एब्डोमेन की, तो वो उसमें वो ना हो, मतलब उसमें कुछ ऐसा रेडनेस हो जाती है और बहुत ज़्यादा उसमें इन्फेक्शन ना हो, उससे प्रिवेंट करने के लिए इसमें बहुत ज़्यादा हाइजीन की ज़रूरत होती है। ये तो था कोलोस्टमी का एक प्रोसीजर जो कि मैंने शॉर्टली शॉर्टली आपको बताया। अब हम बता असेंडिंग कॉलन क्या होता है ये तो आपको बताइए पता ही है। असेंडिंग कॉलन का मतलब होता है is the beginning part of the colon. जैसे ही जहाँ से कोलन स्टार्ट होती है तो उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है, यानी कि जो बिगिनिंग पार्ट होता है, उसी को बोलते हैं असेंडिंग कोलन। और ट्रांसवर्स कोलन क्या होती है, जैसे आप इमेजेस को याद करिए, जो कि क्या होती है largest and most movable part of the colon. ये क्या होता है, इसको हम बोल सकते हैं transverse colon is the largest and most movable part. आपने देखा होगा कि जो बड़ा पार्ट होता है और जो मूव करता है इस तरीके से, जो मूवेबल पार्ट होता है उसी को बोलते हैं ट्रांसवर्स कोलन। फिर हो गया डिसेंडिंग कोलन क्या होता है, is the part of the large intestine from the splenic flexure to beginning of the sigmoid colon. यानी कि ये जो स्प्लेनिक फ्लेक्चर होता है वहाँ से स्टार्ट होता है, ये जो लार्ज पार्ट होता है इंटेस्टीन का, वहाँ से होते होता है और वहाँ से इसकी स्टार्टिंग होती है। और कहाँ पे तो beginning of the sigmoid colon, और सिग्मॉइड कोलन का जहाँ पे बिगनिंग होती है वहाँ तक ये पार्ट रहता है, इसको बोलते हैं डिसेंडिंग कोलन। तो ये आप इमेजेस में देख लीजिएगा और और ज़्यादा आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो और इलियम तो मालूम ही है आपको, इलियम क्या होता है, इलियम तो एक लास्ट पार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टीन का, और इट कनेक्ट द सीकम, वो जो सीकम होता है उससे ये कनेक्ट रहता है, स्मॉल स्मॉल इंटेस्टीन का लास्ट पार्ट होता है सीकम से कनेक्ट रहता है, ठीक है। यानी कि हम इसको ये बोल सकते हैं कि first part of the large intestine, यानी कि जो लार्ज इंटेस्टीन होता है उसका ये फर्स्ट पार्ट होता है, उसको बोलते हैं इलियम। तो ये तो आप, आपकी क्वेरीज अब क्लियर हो गई होंगी, अगर होंगी तो, और जिनको नहीं मालूम था उनके लिए मैंने बोला, जिन्हें मालूम है उनके लिए तो अच्छा ही है। तो आपको समझ में, अब इसमें हम देखते हैं करेक्ट आंसर है कि डिसेंडिंग पार्ट, यानी कि जो उसका डिसेंडिंग पार्ट है उसमें ये सर्जरी की जाती है, यानी कि इसकी जो ओपनिंग होती है इसको एब्डोमेन में लेके आते हैं और वहाँ पे उसको स्टिच कर देते हैं, जिससे कि जो वेस्टेज होता है वो फिकल मैटर होता है वो वहाँ से पास आउट हो और वहाँ पे बैग कनेक्ट कर दिया जाता है ठीक से, ताकि वो बैग में कनेक्ट हो, आ, मतलब पास आउट होता है, और फिर बैग को चेंज करते रहते हैं, यानी कि जो उसकी बैग होती है उसको चेंज करते रहते हैं और बहुत ज़्यादा हाइजीन की ज़रूरत होती है। तो डिसेंडिंग कॉलन क्या है, डिसेंडिंग कॉलन मैंने फिर से बता देती हूँ आपको, part of the large intestine from the from the splenic flexure to the beginning of the sigmoid colon, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर नाइन्थ हो गया, वन आउंस इज इक्वल टू, अब जो वन आउंस है उस वो इनमें से किसके इक्वल है, two eighty grain, to four eighty grains, three eighty grains और फाइव एटी ग्रेन्स। तो अब आपको पहले तो आउंस को समझना होगा। तो जो आउंस होता है वो क्या होता है, the ounce is the name of several different unit of mass, weight और वॉल्यूम। आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये जो name of the several different unit, several different units की जो, अ, नेम को मास में हो, वेट में हो, वॉल्यूम में हो, उसको हम आउंस कहते हैं। तो ये हो गया आपका, इनमें दे रखा ग्रेन्स में, तो करेक्ट आंसर हो गया फोर्टी फोर एटी ग्रेन्स, अ, जो होता है वो is equal to one ounce होता है। Then question number last, main complication of chronic inflammatory bowel disease is. तो जो मेन, अ, अ, ये जो bowel inflammation, inflammatory bowel disease है, उस जो क्रॉनिक है, ठीक है, क्रॉनिक है, उसका जो कॉम्प्लिकेशन है वो कौन सा मेन है, उसमें हेमरेज है या अल्सर फॉर्मेशन है या परफोरेशन है या फिर कैंसर है। तो अभी आप इसको समझ लीजिए कि क्रॉनिक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ होती है जो बावल की, वो क्या है, बावल डिजीज़ तो पता ही है आपको, एक chronic inflammatory bowel disease that affect the lining of the, uh, digestive tract. इसमें क्या होती है, जो डाइजेस्टिव ट्रैक की जो लाइनिंग होती है उसमें, अ, सीवियर इन्फ्लामेशन हो जाता है, यानी कि क्रॉनिक इन्फ्लामेशन होता है बावल, बावल डिजीज़ में, उसमें, ठीक है, डिजीज़ में, जो कि किसकी लाइनिंग अफेक्ट होती है, डाइजेस्टिव ट्रैक की, उसी को बोलते हैं। अब हो गया इसमें, अ, कहीं पर भी हो सकता है डाइजेस्टिव ट्रैक के किसी भी, उम, पार्ट पे, मतलब किस कहीं पर भी। अब इसमें ये जो कॉम्प्लिकेशन है वो कौन सा मेन कॉम्प्लिकेशन है कि जो उसको होगा। अब इसमें अल्सर भी बोला है, नहीं हेमरेज तो मालूम ही है, ब्लीडिंग हो जा रही है वहाँ से, या अल्सर फॉर्मेशन होगा। अल्सर का मतलब हो गया सोर, दैट मतलब a sore that develop on the lining of, ये कहीं पर भी हो सकता है, इसोफिगस, स्टमक, स्मॉल इंटेस्टीन, कहीं पर भी। तो यहाँ पे पूछा गया है, बावल में, इन्फ्लामेटरी बावल डिजीज़ में, तो अल्सर का मतलब होता है सोर। और फिर परफोरेशन का मतलब हो गया कि is a hole in the in the wall of the part of the gastrointestinal tract, it include oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, कहीं पर भी ये होल फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। वहाँ पे अपना आप ही भी होल, होल बन जाएगा और वहाँ से जो अंदर का मटेरियल वो बाहर आने लगेगा, परफोरेट होने लगेगा, लीकेज होने लगेगा, उसको बोलते हैं ये परफोरेशन, ठीक है। फिर एक कैंसर तो आपको पता ही है। अब इसमें से करेक्ट आंसर देखना है, बावल, अ, जो क्रॉनिक इन्फ्लामेटरी बावल डिजीज़ का करेक्ट आंसर आपने अपने दिमाग में चूज़ कर लिया होगा। करेक्ट आंसर है परफोरेशन। अगर परफोरेशन हो गया फिर तो सर्जरी इसकी जो लेप्रोटमी की जाएगी पेशेंट की, अ, और उसमें जो, जो होल हो चुका है उसको क्या किया जाता है, अ, उसको करेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारे सारे आंसर टेन। तो thank you guys for watching this video, और इसको प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और फिर मिलते हैं नए किसी वीडियो में, और जो कि मैं इसमें वीडियो के साथ कभी-कभी ऑप्शनल क्वेश्चन होते हैं जो कि किसी भी सब्जेक्ट से लिए, लिए जाते हैं, या फिर कोई लेक्चर होता है जो कि ऑन डिमांड भी तैयार किया जाता है, तो वो आपको, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। तो इसको सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम में इस तरीके के जब आप इसमें देखेंगे, जो मैं नोट भी प्रोवाइड करती हूँ कोई भी लेक्चर पे, तो वो आपको लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे। तो thank you and good bye, take care, फिर मिलते हैं, बाय।